हेलो डियर स्टूडेंट पहला असी कवी कादर यार्दी रचना किस्सा पूरण पगत मापुत्तरदा मेल दी व्याख्या कम्प्लीट कर चुके हैं अते हुँ नेक्स्ट पेटा अज असी इसता सार लिखना है ठीक है ते ए सार तुसी अपने कॉपी जब पर नोट करना है सब्तो पहलना सी प्रशन रीट करांगे कवी कादर यार्दी रचना किस्सा पूरण पगत मापुत्तरदा मेल दासार अपने शब्दा विच लिखो नेक्स्ट पेटा उत्तर है किस्सा पूरण पगत मापुत्तरदा मेल साधी आई एस सी बोर्ड वलो निर्दारित पुस्तक काव क्यारी विच दर्ज है जो के कवी कादर यार्दी शाह का रचना है काव क्यारी पाठ पुस्तक विच किस्सा पूरण पगत विच्चों मापुत्तरदा मेल नाल सबंदित कुझ बांद शामल हन इस विच कवी ने मादी ममता दे गौरव अते महमानू ब्यान कीता है ओके बेटा सब तो पहला असी पर सांग लिखना है ते इस विच देखो बेटा पहला रचना दा नाम आगया पूरण पगत मापुत्तर दा मेल उस तो बार नेक्स बोर्ड दा नेम आगया बेटा आई एससी बोर्ड ठीक है केड़ी पुस्तक विच दर्ज है काव क्यारी पुस्तक विच अते केस दी रचना है कभी कादर यार दी रचना ठीक है और नेक्स देखो बेटा ये थे वर्ड है बांद बांद मतलब के कुछ काव टोटे शामल कीते गयान उन्हें इसता की अर्थ है कि जो किस्सा पूरण पगत है वो काफी लंबा है पर जो साड़ी काव क्यारी पुस्तक है उस विच सिर्फ बेटा मापुत्तर दे मेल सबंदी थी कुछ अंच शामिल कीते गयान कुछ काव टोटे शामलन मतलब की साड़ी पार्ट पुस्तक विच पूरा पूरण पगत किस्सा नहीं है ठीक है नेक्स पिटा हुन इस विच कवी ने सिर्फ उस चीज नूँ शामिल कीता है जदों पूरण पगता अपनी मा इच उस नूँ ब्यान कीता है नेक्स बिटा इस तस बंद उस कटना नाल है जदों जोगी बनिया पूरण स्याल कोट विखे आपने बाग विच आउंदा है ता उस ती मेहमा सुन के पुत्तर विशोडे विच रो रो के अन्नी हुई मा इच्छरा उस नूँ मिलन आउंदी है ए जोह उस नूँ साच साच दस देन के साच मोच ही कोई जोगी उस ते पुत्तर दे उजड़े होए बाग नूँ हरया परया करन लई आया है हुन देखो बेटा इस जो साड़े किताब दे विच जो बंद शामिलन उस तस बंद किस ते नाल है के जदों जोगी बन के पूरण पगत स्याल कोट विखे अपने बाग वे चाउंदा है ते जोदों उस दी वड्याई बारे उस दी मेहमा बारे माता इच्छरा लोका दे मुहों सोंदी है ता उस समय ओ लोका नूँ पुछ दी फिर दी है ए पुछ दियो को नूँ सची दास्ते न के कोई किसे जोगी दे आ बाग नूँ वसा दिता है नेक्स पिटा जेकर एकल सची है ता ओह भी उस जोगी को जाके अपने पुत्तर विशोडे दे दुख विच रो रो के अनिया होईया अखा लेई दारू ले आवे क्योंके जोदों दा उस दा पुत्तर पूरन ओठों गया है उस ते जियोन दा को कोई स्वाद नहीं रह गया इसलिए जेकर ओह जोगी ओस दियां अनिया होईया अखा ठीक कर देवे पाव उस ता अपने पुत्तर नाल मिलाप करवा देवे ता ओह ओस जोगी तो वारे वारे जावेगी ओने इससे रही जोदो माता इच्छरा लोकान पुछ दी फिर दी है कि साच मुची कोई जोगी आया है ते जे गल साच है ता ओह भी उस जोगी को जावेगी ते जो अखा उसनिया पुत्तर वी छोड़े दे दोख वित वी योग वे चरोरों के अनिया होगी यहन उनना दारू लाएक आवेगी ओनली दवाई लाएक आवेगी ठीक है क्योंकि जो दो दा उसता पुत्तर पूरण उसनों शाड़े के गया है उसती जिन्दिगी जो जोए उस विच जिवे हने रचा गया है उस दी जिन्दिगी दा कोई स्वाद ही नहीं रह गया ते इसलिए उस ते इस तरह उसा अपने पुत्तर नाल मिला आप हो जावेगा ते जिसते नतीजे वजों जोगी तो बलहारे जावेगी वारे वारे जावेगी ठीक है बेटा नेक्स देखो इस तरह जदों माता इच्छरा आपने जोगी बने पुत्तर पूरण नू मिलन आउंदी है ता ओह राविच आउन वाले कंडेयां अते रोडेयां ती चोब ते ठेड़ेयां दी दर्दनाल बेहोश हो जान दी है क्योंके उसनू अखों अन्नी होन कारण राविच ले कंडे दिखाई नहीं दिन दे पर जदों पूरण माता इच्छरा दी अजही तर्स योग हालत वेखदा है ता ओह वी पावुक हो जान दा है अते उस तियां अखावी पार आउंदिया हन उस समय आसे पासे दे लोग जो के पूरण पगत दी शर्न विच आई सन ए सब देखके हैरान हो जान दे हन उके बेटा नेक्स देखोड़ के जदों माता इच्छरा दों लोग का दे मुहों उस जोगी दी वड्याई बारे पता लगदा है उस दी महमा सोन दी है ता इसलिए उस नों मिलना दी है तो उस नों अक्खा अन्य होन कारण उसनों रा विच पूरण माता इच्छरा नों जहे मंदी हालत विच आउंदे होई वेख दा है तो उस दा मन पारवंदा है पर जो लोग पूरण पगत दे को लाए सन जोगी बने पूरण पगत को लाए सन उस दी शरण वी चाय होई सन जो दो पूरण पगत दी जही हालत वेख देन माता इच्राल वेख के उसता परियोया मन वेख देन ते उथे बैठे लोग भी हरानों जान देन नेक्स देखो बेटा पहाँ गया है ओके बिटा ओन जोदों माता इच्छरा पूरन पगदे को पॉँच दी है ता उस समय पूरन उस ते नल दुख वर ना होदा है तो उसनों आखता है कि जो भी उस ते नल बुरी कटना वापरी है जो भी पाना वापरे है ओस ते बारे उसनों दसे ता उस समय माता इच्छरा उसनों उत्तर दिन्दे होई कैंदी है कि उसनों दुखा नों न फोले उसनों दुखा नो फेर न शेडे क्योंके जो दो दोस्तर पुत्तर उसनु शाड़के गया है उससे लीता हर पास से हनेर पैया गया है ठीक है बेटा, नेक्स देखो उस समय पूरण माता इच्छरा नू होंसला दिन्दे होई आखदा है कि ओह अपने पुत्तर नू याद करके ना रोवे क्योंके मरे होई इनसान मुड के वापस नहीं आउंदे उसनु आखदा है कि अरजन वरगा बहादर वीरवी आपने पुत्तर अभिमन्यू दे जांग विच मरन पिछों ताहा मार के रोया सी क्योंके उस्ते पुत्तर अभिमन्यू वर्गा कोई होर अभिमन्यू पैदा नहीं हो सक्या हुन देखो बेटा इस तो बात पूरण माता इच्छनन होंसला दिन्दा है दिलासा दिन्दा है क्यों अपने पुत्तरनों याद करके इस तरह नारोया करे क्योंके जो इंसान एक वारे इस संसार तो चला जन्दा है उं मोड के वापस नहीं दिन आऊंदा फिर इससे तरहें उं माता इच्छरा नू जो पांडव परामा विचो अर्जुन सी ठीक है उसती उधारन दिन्दा है कि जदो उसते पुत्तर अभी मन्यू दी मौत हो इसी ओवी ताहां मार के रोया सी ठीक है क्योंके उसते पुत्तर अभी मन्यू वर गा कोई हो अभी मन्यू पैदा नहीं हो सक्या सी नेक्स पिटा इस तना जदो माता इच्छना पूरंदे मुहों दिलासा देनवालियां गल्ला सुन दी है ताँ ओहो उसनू उसने मुलक अते माता पिता बारे पुछ दी है अते आख दी है कि जेकर उसनू अखा तो दिखाई दिन्दा हुन्दा ताँ उसने उसनी सूरत वेह के पशान लेना सी पर उसनी बोली सुन के उसनू इस तरह प्रतीत हो रहा है जिमें ओहो उसता ही उत्तर है ठीक है बेटा हुन देखो जो तो माता इच्छरा पूरन दे मुहों इस तरह हो उसला देन वाले गल्ना सुन दी है जो तो पूरन उसनू दिलासा दिन्दा है तो उसमें माता इच्छा पूरन उसते देश ते माता पिता बारे पुछती है कि उसनों किसने जनम दिता है ते नाली आख दिये कि जेकर उसती अखा दी जोत जग दी उसती अखा दी रोशनी वापस आई उन्दी उसनों अखा तो दिखाई दिन दांदा ते उसने पूरन दी शकल सूरत वेख के पशान लेना सी पर उसनी बोली सुन के उसनों इस तरह लग रहा है कि जेवी ओहो उसताई पुत्तर है नेक्स पिटा माता इच्छन दी इहे गाल सुन के पूरन पहला ता अपनी मातों अपनी हकीकत लुका के रखन दी कोशिश करदा है पर बाद विच सब कोज साच दास्ते होए आखता है कि उसता देश जोगियां दा टिल्ला है ओहो जोगी गोरकनात दा पुत्तर है अते जोग कमाउना उसता काम है उसता मुडला शहर उजैन है अते उसती बरादरी राज बंसी कराणे नाल सबंद रख दी है ओ माता इच्छरा नो दसता है कि ओ राजे सलवाहन दा पुत्तर है उसता नाम पूरण है अते उसी जात परियार है हुँ देखो बेटा जो पूरण माता इच्छरा दे मुहों प्रशन सुनता है जो तो माता इच्छरा उसनो उसते माता पिता देश बारे पुछ दिये पहला तो अपनी सचाईल को आके रखंदी कोशिश करदा है पर बाद विच सब कुछ साच दास दिन्दा है तो माता इच्रन आखदा है कि उसता देश जोगी यादा तिल्दा है तो केस दा पुत्तर है जोगी गो रिखना आखदा ठीके जोग कमोना उसता काम में मतलब की परमातमा दा नाम जपना परमातमा दा तप करना ही उसता काम में तो उसता जो मुडला शेर है और उजयन है तो राजवन्छ कराने नल सबांद रखदा है एथे फिर वह अपने परिवारिक पिशोकर बारे जानकारी दे रहे है ठीक है, मतलब की उस्ता मुडला शेर उजैन है, उर आजवन शक्राण इनल सबांद रखदा है, राजे महाराजे हैं विच्चों सी, ठीक है, ते उर राजे सलवाहन दा पुत्तर है, उस्ता नाम पूरण है, ते जात उस दी परियार है, ओके बेटा, मतलब की इत्थे उसने अपने परिवार दे पिशोकडबारे वी माता इच्चरानों दास्तित्ता सी, नेक्स बेटा, पूरण दे मुहों एहे सब सोन्दियां ही, माता इच्चरा दियां, अख्खा दी जोत, वापस आजान दी है, आते उसती मा दी ममता, जाग प पूरण नू बचपन विच प्योणा सी, ओपर नाले बन के वैत उर्दा है, उस समय माता इच्चरा ओठ के आपने पूरण नू शाती नाल लगा लेंदी है, अते उसनू पूरण विचोड़े विच बरदास्त कीते सारे दुख तकलीफां पुल जान दी हैं, इस तरा अंत विच विच्चडे होए माँ पुत्तर दा मेलो जन दा है, उन देखो बेटा, जो दो पूरण सारी सचाई अपने बारे दास दिन दा है, ते उस समय माता इच्चरा ओठ दी जोत वापस आ जन दी है, पाव के उसनू अख़ा तो दिखाई देन लग पेंदा है, उसनी माँ अधी ममता जाग पेंदी है, ते उसते थणा मिचो दोद पर नाले मांग वैत उड़ता है, जेडा दोद उसने पूरण नू बच्पन वेच प्याउना सी, ते नाली माता इच्चरा ओठ के अपने पुत्तर नू शातिना लगा लेंदी है, जो दो माता इच्चरा अपने प पगतदा मेलो जन्द है, ओके बेटा इथे तक साड़ी जो समरी है, जो पूरण पगतदाल सबंदी जो सारे कम्प्लीट हो गये, ते सार्थ उसी अपने कॉपी जो पर लिखना है, ठीक है, ओके बेटा, ठेंक यू,